गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स बेटा, आज मैं आपको आपकी संस्कृत की किताब रुचिरा प्रथमो भाग, इसका प्रथम पाठ शब्द परिचय, अकारांत पुल्लिंग वाले इसमें शब्द हैं सारे। सब शब्द नहीं सॉरी सेंटेंस हैं, उनके विषय में बताने जा रही हूँ। एक एक शब्द का अर्थ मैं आपको समझाऊँगी और फिर पूरे वाक्य का अर्थ बताऊँगी। सबसे पहला है एषः कह। एषः माने यह पुल्लिंग और कह माने कौन। यह कौन है? एषः चषकः। यह चषकः माने ग्लास है। दिखाई दे रहा है आपको पिक्चर में ग्लास? किम एषः बृहत्? किम किम माने क्या? एषः माने यह। बृहत बृहत माने बड़ा है। क्या यह बड़ा है? न, एषः लघु। नहीं, एषः माने यह लघु लघु माने छोटा है। नहीं, यह बड़ा नहीं बल्कि छोटा है। सह कह, सह माने वह पुल्लिंग, मैंने आपको सर्वनाम बताए हैं सबको, है ना, इससे पहले वाले वीडियो में। कह माने कौन, और इसमें अस्थि छिपा हुआ है, ठीक है। फ़र्स्ट वाले पैराग्राफ में भी छिपा हुआ था। आप सोचोगे है मैम कहाँ से बोल रही हैं। अस्थि का मतलब होता है, आगे आपको अभी आएगा सेंटेंस में, लेकिन यहाँ पर ये छिपा हुआ है, तो आपको खुद से ही बोलना था। एषः कह माने यह कौन है, यहाँ था एषः कह अस्ति, यह कौन है। एषः चषकः अस्ति, यह ग्लास है। किम एषः बृहत् अस्ति, क्या यह बड़ा है। न एषः लघु अस्ति, नहीं यह छोटा है। आया समझ? यानी सबके साथ अस्ति छिपा हुआ है। सह कह, वह कौन है। सह शौचिकः, सह माने अभी बताया वह, शौचिकः, शौचिकः माने सिलाई करने वाला, यानी कौन हो गया? दर्जी, वह दर्जी है। यहाँ पर भी अस्थि छिपा हुआ है। शौचिकः किम करोति, दर्जी किम माने क्या, करोति माने करता है। किम सह खेलति, किम अभी मीनिंग बताया था, क्या, सह माने वह, खेलति खेलता है। न सह वस्त्रम सीव्यति, न माने नहीं, सह माने वह, वस्त्रम माने कपड़ा, सीव्यति सिलता है, सीव्यति माने सिलना। अब आपको एक एक करके नए नए धातु भी पता चल रहे हैं, क्रियाएं पता चल रही हैं, है ना। करोति माने करना, खेलती माने खेलना, सीव्यति, है ना। तो ये ती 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 लग रहा है, इसीलिए अभी क्या है, ये सब एक वचन का चल रहा है, ठीक है। खेलता है, करता है, सीता है या सिलाई करता है।
अब है द्विवचन वाले सेंटेंस, एतौ कौ। अब आपने ध्यान दिया कि पूरे दोनों ही सर्वनाम भी बदल गया और उसका सर्वनाम के साथ जो क्वेश्चन वाला शब्द था वो भी चेंज हो गया। एतौ माने यह दोनों, कौ माने कौन, यह दोनों कौन हैं। यहाँ पर भी स्तः छिपा हुआ है, द्विवचनम में अस्ति की जगह स्तः हो जाएगा। एतौ शुनकौ स्तः, एतौ यह दोनों, शुनकौ माने कुत्ते, स्तः माने हैं, यहाँ पर स्तः लिखा हुआ है ना। जैसे आपको मैंने क्रिया बताई थी, क्या था लास्ट स्वर? ती तह अंति, तो एक वचनम में ती आ गया, करोति खेलति सीव्यति, द्विवचनम में स्तः तह आ गया। किम एतौ गर्जतः, किम क्या, एतौ यह दोनों, गर्जतः गरजते हैं, फिर से तह आया ना, अब यहाँ पर ती तो नहीं आया, तो यही चीज ध्यान रखना कि द्विवचनम में तह आएगा क्रिया में, ठीक है। न एतौ उच्चै बुक्कतः, नहीं, न माने नहीं, एतौ यह दोनों, उच्चैः माने जोर से, बुक्कतः भौंकते हैं। ये क्या यह दोनों गरजते हैं? नहीं, यह दोनों जोर से भौंकते हैं। तौ कौ, तौ माने वह दोनों, कौ माने कौन है, वह दोनों कौन है। तौ बलिवर्दौ स्तः, तौ माने वह दोनों, बलिवर्दौ, बलिवर्दौ माने बैल, स्तः हैं। एक होता तो क्या हो जाता? बलि वर्दः, दो हैं इसलिए बलि वर्दौ, ठीक है। टेबल बताया था ना मैंने अकारांत का, बालकः बालकौ बालकाः, इसीलिए यहाँ बलिवर्दौ। किम तौ धावतः, किम क्या, तौ माने वह दोनों, धावतः धावतः माने दौड़ते हैं। अब यहाँ पर एक नई धातु आपने सीखी, धाव, धाव मीन्स दौड़ना। क्या वह दोनों दौड़ते हैं? न, तौ क्षेत्रम कर्षतः, न माने नहीं, तौ वह दोनों, क्षेत्रम, क्षेत्रम माने खेत, कर्षतः माने जोतते हैं। नहीं, वह दोनों खेत जोतते हैं, यानी वे दौड़ नहीं रहे हैं, वे तो खेत की जुताई कर रहे हैं। एते के, अब ये बहुवचन वाला है, ठीक है। एते माने यह सब, के माने कौन, यह सब कौन है। एते स्यूताः सन्ति, एते माने यह सब, स्यूताः माने थैले, संति हैं। देखो वैसे तो किम के कानी चलता है, ठीक है, क्या है, लेकिन यहाँ पर के है तो मैं आप लोगों को अभी कंफ्यूज नहीं करना चाहती हूँ, इसलिए के का मीनिंग कौन ही बता रही हूँ, ठीक है ना। अदरवाइज तो नपुंसकलिंग में आप क्या भी बोल सकते हैं, यह सब क्या है। ग्लास के लिए भी ऐसे ही बोल सकते थे, यह क्या है, ठीक है ना? कह माने क्या, लेकिन होगा नहीं। कह माने कौन होता है और ये पुल्लिंग में ही आता है, ठीक है? इसलिए मैंने कौन ही बताया है। किम माने क्या और कह माने कौन, ठीक है? एते स्यूताः सन्ति, यह सब स्यूताः माने थैले, बैग दिखाई दे रहे हैं ना? संति, संति माने हैं। लास्ट बहुवचन में अंति बताया था मैंने क्रिया में, आ गया ना? किम एते हरितवर्णाः, किम क्या, एते माने यह सब, हरितवर्णा हरे रंग के हैं, हरित माने हरा और वर्ण माने रंग, आपने हिंदी में भी पढ़ा है वर्ण, है ना? क्या यह सब हरे रंग के हैं? नहीं। एते नील वर्णाः सन्ति, नहीं, नहीं माने नहीं। एते यह सब, नील वर्णाः नीले रंग के, संति हैं, नहीं यह सब नीले रंग के हैं। ते के, ते माने वे सब, के माने कौन, वह सब कौन है, संति यहाँ पर छिपा हुआ है, ठीक है। वह सब कौन है? ते वृद्धाः सन्ति, ते वे सब, वृद्धाः माने बुजुर्ग, संति हैं, वे सब बुजुर्ग हैं। बूढ़े नहीं कहना, बूढ़े अच्छा नहीं लगता है, ठीक है। अदरवाइज वृद्धा का मीनिंग आपको इसमें बूढ़े लिखा हुआ है, लेकिन आप क्या बोलेंगे? बुजुर्ग, ठीक है। आदर सम्मान देना होता है ना बड़ों को। किम ते गायन्ति, किम क्या, ते माने वे सब, गायन्ति गाते हैं, क्या वे सब गाते हैं? नहीं, ते हसंती, नहीं माने नहीं, ते वे सब, हसंती हंसते हैं। अब आपने यहाँ दो क्रियाएं धातु और सीख ली, गायंती और हसंती, यानी गा मीन्स गाना और हंस मीन्स हंसना, ठीक है। अभी आपको ये एक बार मैं फिर से बता रही हूँ। यह कौन है? यह ग्लास है। क्या यह बड़ा है? नहीं, यह छोटा है। वह कौन है? वह दर्जी है। दर्जी क्या करता है? क्या वह खेलता है? नहीं, वह वस्त्र या कपड़े सिलता है। यह दोनों कौन हैं? यह दोनों कुत्ते हैं। क्या यह दोनों गरजते हैं? नहीं, यह दोनों जोर से भौंकते हैं। वह दोनों कौन हैं? वह दोनों बैल हैं। क्या वह दोनों दौड़ते हैं? नहीं, वह दोनों खेत जोतते हैं। ये सब कौन हैं? ये सब थैले हैं। क्या यह सब हरे रंग के हैं? नहीं, यह सब नीले रंग के हैं। वे सब कौन हैं? वे सब बुजुर्ग हैं। क्या वे सब गाते हैं? नहीं, वे सब हंसते हैं। आप समझ आ गया होगा।